हेलो एवरीवन, आज हम बात करते हैं डिसकंटिन्यूटीज़ के बारे में। ठीक है, हमने कंटिन्यूस फंक्शन को डिस्कस किया है, lipschitz function, uniform continuous function. आज हम बात करते हैं discontinuity के बारे में कि क्या होता है discontinuity और किस किस टाइप की होती है। ठीक है, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, ये सारा syllabus C S I R NET J R F, I I T JAM और GATE मैथमेटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जितना भी उसका सिलेबस है वो मैं यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ। ठीक है, C S I R NET, C S I R NET J R F, ठीक है, I I T JAM and GATE mathematics, इसमें जो सिलेबस आता है वो सारा मैं यहाँ कवर कर रहा हूँ। वो सारा सिलेबस, वो सारा कोड जो आप किसी कोचिंग सेंटर में जाकर पढ़ते हैं वो ये मैं टोटल यहाँ पर डिस्कस करूँगा। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ वो आपको मिलती रहे। इसके लिए आपको बेल आइकन को ऑन कर लें अपने। ठीक है, बस इतना काम आपको करना है। ठीक है, और ये सारा सिलेबस मैं डिस्कस करूँगा जितनी भी हमारे कंटेंट है यहाँ पर। अभी मैं रियल डिस्कस कर रहा हूँ, उसके बाद linear algebra, abstract algebra, complex analysis, differential equation, ODE, PD and COV, integral equation, numerical analysis, सारा कुछ डिस्कस करेंगे यहाँ पर। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं discontinuity की। Discontinuity क्या है? मतलब जो कंटिन्यूटी नहीं है वो discontinuity है। ठीक है, जहाँ पर फंक्शन ब्रेक हो जाए उसको डिसकंटिन्यू discontinuity उस पॉइंट को बोलते हैं। मतलब कोई पॉइंट है आ, हमारा, कोई लिमिट पॉइंट है, उस पॉइंट के ऊपर हम discontinuity चेक करते हैं, तो वो उस पॉइंट के ऊपर फंक्शन अगर डिसकंटिन्यूस हो जाए तो हम कहते हैं कि इस पॉइंट के ऊपर discontinuity है। ठीक है, अब वो डिपेंड करता है, उसको हमने कैटेगराइज कर दिया है कि ये फर्स्ट काइंड है, सेकंड काइंड है, रिमूवल है, ये क्या है। उस हमने उसको कैटेगराइज कर दिया है कि रिमूवल मतलब ऐसा होता है जिसको हम रिमूव कर सकते हैं, और कई बार ऐसा होता है रिमूव नहीं कर सकते। वो डिपेंड करता है कि लिमिट एग्जिस्ट करती है नहीं करती है, वो, वो सारा हम यहाँ डिस्कस करेंगे। तो जैसे मैंने यहाँ लिखा है कि let f be a function define on S and a be a limit point, then f is. तो ध्यान देने की बात यहाँ पर यह है कि a be a limit point, ठीक है, लिमिट पॉइंट पे हम discontinuity चेक करते हैं। Then f is said to have discontinuity at point x equal to a, और यूँ भी कह सकते हैं आप कि a is a point of discontinuity if any of the following conditions hold. Okay, अगर इनमें से कोई कंडीशन होल्ड कर जाए तो discontinuity हो जाएगी। या तो वो डोमेन में ना बिलोंग करे point, a does not belongs to S, S is a इसका डोमेन है जिसमें डिफाइन है फंक्शन, ठीक है, और या फिर अगर डोमेन में बिलोंग तो करे लेकिन लिमिट एग्जिस्ट ना करे, ठीक है, लिमिट एग्जिस्ट ना करे, या फिर ऐसा होता है कि लिमिट एग्जिस्ट कर जाए लेकिन इक्वल ना हो फंक्शन की वैल्यू एट that point, तो भी discontinuity आएगी। अगर लिमिट एग्जिस्ट कर रही, मतलब मान लीजिए वो इसमें पॉइंट बिलोंग भी करता है और लिमिट भी एग्जिस्ट कर रही है, लेकिन फंक्शन की वैल्यू उस पॉइंट पे, लिमिट तो एग्जिस्ट कर रही है, right hand limit left hand limit, लेकिन जब हम पॉइंट वो वाला पॉइंट फंक्शन में पुट करते हैं तो वो इक्वल नहीं आता राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट के, ठीक है। तो इस कंडीशन भी हम कह सकते हैं कि discontinuity है। या फिर ये हो सकता है कि ए बिलोंग्स टू एस, मतलब वो पॉइंट बिलोंग तो कर रहा है उसके अंदर डोमेन में, लेकिन लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही है। अगर लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही है उस पॉइंट ए के ऊपर तो भी हम कहेंगे कि हमारे पास discontinuity है एट डेट पॉइंट, ठीक है। ये इस तरह से हम discontinuity को डिफाइन करते हैं मैथमेटिकली। ग्राफिकली मतलब ये हो गया कि फंक्शन ब्रेक कर जाएगा उस पॉइंट के ऊपर जहाँ पर discontinuity होगी। चलिए कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे f x equal to sine x, x not equal to zero, tending to zero, लेकिन zero does not belong to domain में है तो discontinuity आ जाएगी। इस तरह से सेकंड एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि sine x upon x where x not equal to zero and zero पे वैल्यू जीरो है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि फंक्शन की वैल्यू ही जीरो पे बराबर नहीं है, ठीक है। Limit x tends to zero and function की value at x equal to zero पे बराबर नहीं है, तो यहाँ पर भी discontinuity आ गई। इस तरह से आप ये देख सकते हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का तो आपको पता ही होगा, ये भी डिसकंटिन्यूड होता है एट एक्स इक्वल टू जीरो पे बात कर रहे हैं, क्योंकि ये वाला सिर्फ इतना पार्ट लिया है डोमेन का, तो जीरो पे ये भी discontinuity यहाँ पर रखेगा। इस तरह से ये वाला एग्जाम्पल है, ये भी यहाँ पर लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही है तो ये भी discontinuity रखेगा। तो ये डिफरेंट टाइप के एग्जाम्पल लेकर समझाया कि किस किस तरह की discontinuity हो सकती है। ओके, चलिए अब हम आगे चलते हैं, क्लासीफाई क्लासीफाई करते हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ discontinuity, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं रिमूवल discontinuity. रिमूवल से मतलब यह है कि जिसको रिमूव कर सकते हैं, मतलब रीडिफाइन करेंगे फंक्शन को। रीडिफाइन करने के जैसे फंक्शन के हमारे पास रिमूवल discontinuity है तो हम उसको रीडिफाइन करके मतलब कंटिन्यूस बना सकते हैं। लेट ये कह रहा है कि let a be a limit point of S such that limit x tends to a f of x exist. Limit ये कह रहा है कह रहा है कि let a be a limit point of S. देखिए ध्यान देने की बात यह है कि a should be limit point of the domain और एस, ठीक है। Such that limit x tends to f of x exists, then f has removal discontinuity at x equal to a if with the condition a does not belongs to s or if a belongs to s but limit x tends to a f of x does not equal to f of a. Okay, तो ये है discontinuity रिमूवल टाइप की। क्या discontinuity रिमूवल कहलाएगी एट इक्वल टू ए पर, x इक्वल टू ए पर, अगर वो या तो पॉइंट बिलोंग ही ना करे डोमेन के अंदर, या अगर बिलोंग कर रहा है तो लिमिट लिमिट एग्जिस्ट कर रही है लेकिन फंक्शन की वैल्यू के बराबर नहीं है उस पॉइंट के ऊपर, ठीक है। Right hand limit equal to left hand limit, okay, but जब हम वो पॉइंट फंक्शन में पुट करते हैं तो वो राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट के बराबर नहीं आता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में कहते हैं कि ये हमारे पास जो है वो रिमूवल discontinuity है, ओके। जैसे कि एग्जाम्पल ले लिया f x equal to sine x upon x where x not equal to zero, domain of definition इसका ले लिया r minus zero equal to S. Here zero does not belong to S because हमने जीरो को यहाँ से रिमूव कर दिया है, so we can remove this discontinuity, ठीक है, बाय डिफाइनिंग फंक्शन दिस। इसको हम रिमूव कर सकते हैं इस इस टाइप की discontinuity. जैसे एक दूसरा एग्जाम्पल लिया है मैंने, यहाँ लास्ट में लिख दिया कैसे रिडिफाइन करेंगे। दूसरा एग्जाम्पल लिया f x equal to x sine x upon x where x not equal to zero and x equal to zero पे, तो डीओडी हो गया आर, पूरा इसका डीओडी आर ले लिया।
जीरो बिलोंग कर रहा है इसके अंदर, आर में जीरो बिलोंग करता है, लेकिन limit x tends to zero f of x equal to one, जो कि एफ ऑफ जीरो के बराबर नहीं है, क्योंकि एफ ऑफ जीरो पे वैल्यू जीरो है यहाँ पर, ठीक है। तो लिमिट एग्जिस्ट, लिमिट दोनों right hand limit equal to left hand limit के है, लेकिन फंक्शन की वैल्यू के बराबर नहीं है। सो इट इट मीन्स इसके पास रिमूवल discontinuity है फंक्शन के पास, ठीक है। So we can remove this discontinuity by redefining the function. Redefine कर दिया फंक्शन को, बस क्या करा, जीरो की जगह वन लिख दिया हमने, ठीक है, तो हो गया। अब देखो यहाँ पर limit x tends to zero पर इसकी जो है साइन एक्स अपॉन एक्स की limit x tends to zero पर लिमिट वन आती है, ठीक है। और जीरो पे भी अगर हम वन कर दें, ये x, x equal to zero पे वन लिख दें, तो फंक्शन रीडिफाइन हो गए, डी ओ डी मतलब इसका पूरा आर हो जाएगा, तो फंक्शन हमारा कंटिन्यूस हो जाएगा एट एक्स इक्वल टू जीरो पर, ठीक है। तो रीडिफाइन करके भी हम फंक्शन को कंटिन्यूस बना सकते हैं इस कंडीशन में कि अगर हमारे पास रिमूवल discontinuity है। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं कि दूसरे क्वेश्चन से, इस इससे रिलेटेड दूसरे एग्जाम्पल की, दूसरे क्वेश्चन की। ये कह रहा है कि let f be a uniform, let f be a function define on S and f has removal discontinuity at x equal to a. Now define two sets T one, like you, you can see T one equal to set of all sequence an such that limit an tending to a, and T2 is a set such that limit of f of an if exist then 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 the sequence tending to 0 as n tending to infinity, then T2 equal to L singleton. ये कह रहा है कि ये होना चाहिए T2 में एक सिंगलटन, मतलब एक सिंगल एलिमेंट आना चाहिए। सिंस सॉल्यूशन में क्या कह रहा है, since f has removal discontinuity x equal to a, ठीक है, x equal to a पर रिमूवल discontinuity है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि लिमिट तो एग्जिस्ट करेगी, right hand limit left hand limit दोनों बराबर आएंगे, एग्जिस्ट करेगी। Now by hand theorems of on limit, ये ये थ्योरम ये कहती है, ये बेसिकली सीक्वेंस से रिलेटेड होती है वाली थ्योरम, ये कहती है कि limit x tends to f of x equal to n, then whenever जब हम उसमें कोई सीक्वेंस उठाते हैं वो भी टेंड करनी चाहिए जीरो की तरफ को, ठीक है, and f of n always tend to L. So L two, L two में क्या आ गया, एल टू क्या है, sequence set of all f of n limit n tends to infinity f of n if exist, ठीक है, then a n tending to a. So इसके अंदर सिर्फ एक ही एलिमेंट आएगा, सिंगलटन एलिमेंट आ जाएगा इसके अंदर। तो बस ये इसमें पूछ भी रहा था कि इसके अंदर हमारे पास क्या एक ही एलिमेंट आएगा, यस, इसके अंदर एक ही एलिमेंट आएगा, बात हो गई खत्म। इतना सा इसके अंदर करना था और कुछ नहीं था इस क्वेश्चन के अंदर। तो रिमूवल discontinuity का बेसिक कॉन्सेप्ट बस इतना सा ही है और कुछ नहीं है इसके अंदर कि limit right hand limit left hand limit बराबर होती है और फंक्शन की वैल्यू उस पॉइंट पे बराबर नहीं होती है, तो रीडिफाइन करके फंक्शन को कंटिन्यूस बनाया जा सकता है, मतलब discontinuity को रिमूव किया जा सकता है। ओके, अब हम बात करते हैं जंप discontinuity, ठीक है, इसको फर्स्ट काइंड के भी कहते हैं, discontinuity ऑफ फर्स्ट काइंड, ठीक है। ये ये क्या है, ये ये भी बड़ा सिंपल है, ये भी मतलब बहुत ईजिली है, इजी हिसाब से मतलब लर्न याद रख सकते हैं। ये कहता है कि let a be a limit point of domain S and a belongs to S such that at a left hand limit and right hand limit both exist but not equal then f has jump discontinuity at x equal to a. ये कह रहा है कि दोनों लिमिट एग्जिस्ट तो कर रही हैं अलग अलग, लेकिन दोनों बराबर नहीं है एक दूसरे के, ठीक है। लेफ्ट हैंड लिमिट डिफरेंट है, राइट हैंड लिमिट डिफरेंट है, तो दोनों अलग अलग एग्जिस्ट कर रही हैं लेकिन दोनों एक दूसरे के बराबर नहीं है। इस सिचुएशन में जो हमारे पास discontinuity आती है उसे बोलते हैं जंप टाइप, और you can say the first kind discontinuity और जंप discontinuity, ठीक है। और जो डिफरेंट हमारी लिमिट्स आती हैं, राइट हैंड लिमिट अलग आ गई, लेफ्ट हैंड लिमिट अलग, दोनों एग्जिस्ट करनी, तो इनका जो डिफरेंस होता है उसको जंप साइज भी बोलते हैं, ठीक है। ये लिखा भी मैंने यहाँ पर। Then then f has jump discontinuity x equal to a and the difference between left hand limit and right hand limit or is called the jump size. In, in uh, we, we denote jump size as Jn. तो right hand limit equal to f of a and left hand limit equal to, left hand limit का मतलब हो गया ना फंक्शन की value at limit n tend to infinity from negative side x limit side से, जब हम निगेटिव साइड से चलते हैं तो उसके ऊपर एक माइनस साइन लगा देते हैं। मान लीजिए इधर से निगेटिव साइड से एल टू आ रही है और जो पॉजिटिव साइड से है राइट हैंड साइड से एल वन आ रही है और लेफ्ट हैंड साइड से हमारी एल टू आ रही है, ठीक है। तो दो अलग अलग तो इनका डिफरेंस करेंगे, लिमिट का डिफरेंस जब हम करेंगे तो ये आ जाएगा L one minus L two और इनकी जगह हमने ये पुट कर दिया, तो इसी को L one minus L two को क्या बोलते हैं, जंप साइज बोलते हैं। तो गाइज आपको इतना बस इतना याद रखना है कि जंप discontinuity वो होती है जिसमें दोनों लिमिट अलग अलग एग्जिस्ट करती हैं लेकिन दोनों एक दूसरे के बराबर नहीं होती हैं, ठीक है। जबकि जो हमारी रिमूवल है उसमें दोनों लिमिट एग्जिस्ट भी करती हैं बराबर भी होती हैं लेकिन फंक्शन की वैल्यू बराबर नहीं होती है, ठीक है। तो इसमें तो हमें फंक्शन की वैल्यू बराबर है या नहीं है चेक करने की जरूरत ही नहीं है। अगर हमने देखा लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों अलग अलग आ गए हैं तो हम कहेंगे discontinuity है, और discontinuity है हमारे पास फर्स्ट काइंड की और jump discontinuity. If jump size zero हो जाए, इसका मतलब L one into L two हो जाएगा। जब लिमिट दोनों एक दूसरे के बराबर आएंगे तो लिमिट एग्जिस्ट कर जाएगी, इसका मतलब फंक्शन फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट कर जाएगी। इसके इस केस में हमारे इस सिचुएशन में हमारे पास दो केसेस बनते हैं। केस फर्स्ट ये बनता है कि अगर limit x tends to f of x और नॉट इक्वल टू है फंक्शन की वैल्यू के, देन इसके पास ये तो वही वाली बात है कि पिछले वाली रिमूवल discontinuity होगी। लेकिन अगर ये दोनों फंक्शन अब लिमिट भी बराबर है एक दूसरे के, मतलब एग्जिस्ट भी कर रही हैं, दोनों बराबर भी हैं और फंक्शन की वैल्यू एट दैट पॉइंट पे बराबर है, तो फंक्शन सीधी सी बात है कंटिन्यूस हो जाएगा उस पॉइंट के ऊपर। बात खत्म हो गई यहाँ पर। तो कंक्लूजन इसमें यह है कि अगर J N, if J N is equal to the zero then f has either removal discontinuity और f has continuous at that point, ठीक है। इतनी सी बात है, सिंपल सी। अब हम बात कुछ नोट्स हैं, रिजल्ट्स कह सकते हैं आप इन्हें, कि if function is monotonic and J N equal to zero then function is continuous. भाई मोनोटोनिक फंक्शन है, चाहे मोनोटोनिक डिक्रीजिंग हो या मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग। मोनोटोन का मतलब होता है एक ही टोन में बढ़ते जाना या एक ही टोन में घटते जाना, मतलब एक ही या तो बस बढ़ता ही जा रहा है या घटता ही जा रहा है, तो उसको मोनोटोनिक बोलते हैं। तो फंक्शन अगर मोनोटोनिक है और जंप साइज जीरो है, मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों बराबर है, तो उसका मतलब फंक्शन कंटिन्यूअस होगा। सेकंड नोट इसमें यह removal and jump discontinuity are together define as simple dis, इनको सिंपल discontinuity बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर एक नोट मैंने और लिख दिया है कि f f of a minus f of from positive side from right hand side is called the left jump, इस तरह से राइट जंप और इस तरह से जंप, ठीक है। ये मैंने तीन वैसे पॉइंट अलग समझाने के लिए आपके लिख दिए यहाँ पर। तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा कि जंप discontinuity क्या है और फर्स्ट और रिमूवल discontinuity क्या है। ओके, अब हमारे पास एक और रह गई है second kind discontinuity, discontinuity of second kind. ये बड़ी आसान है, इसमें भी कुछ नहीं है। अच्छा, ये ऐसी है जिसमें आप इसको मतलब कहते हैं नॉन सिंपल discontinuity एक टाइप से, ठीक है। क्योंकि देखो क्या है यहाँ पर कि जैसे ए कोई लिमिट पॉइंट है, ठीक है, डोमेन का पॉइंट है, then function is said to have the discontinuity of second type at x equal to a if at least and left hand side और left hand side at least one, at least one of left left hand limit और right hand limit fail to be exist, also called the non simple discontinuity. मतलब राइट हैंड लिमिट या लेफ्ट हैंड लिमिट एग्जिस्ट ही नहीं करती है, ठीक है। तो आगे आपको चेक ही नहीं करेंगे, इसमें सीधा कह देंगे कि discontinuity ऑफ सेकंड काइंड है, ठीक है, इसको रिमूव नहीं किया जा सकता। ओके, एग्जाम्पल ले लिया हमने, तो हमने लिमिट फाइंड करी फंक्शन की, एग्जिस्ट नहीं करती है तो discontinuity आ गई, ठीक है। अगर लेफ्ट हैंड लिमिट नहीं एग्जिस्ट करती है, राइट हैंड लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है, तो सेकंड काइंड की हो गई हमारे पास discontinuity. समझने के लिए एग्जाम्पल ले लिया, f x equal to sine one upon x where x positive and when x less than equal to zero then zero. तो क्या हो रहा है यहाँ पर, right hand limit fail to zero, fail to be exist, ठीक है, राइट हैंड लिमिट इसकी एग्जिस्ट नहीं कर रही है, तो then function has the second kind discontinuity. इसके बाद हम एक दूसरा एग्जाम्पल ले लिया यहाँ पर, both right hand limit and left hand limit fail to zero, fail to be exist, ठीक है, दोनों ही एग्जिस्ट नहीं करेंगी, तो ये भी सेम थर्ड एग्जाम्पल ले लिया, both fail at every point of R, ठीक है, वो जीरो पे, यहाँ पर जीरो पे फेल कर रहा था, यहाँ पर आर के हर एक पॉइंट पे फेल कर रहा है discontinuity, तो सॉरी फेल कर रहा है लिमिट एग्जिस्ट होना, तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं हो रही है तो जाहिर सी बात है कि भाई फिर तो ये इसमें डिस सेकंड काइंड की discontinuity होनी ही होनी है। ओके, रिजल्ट है next, every monotonic function define on interval I has only jump discontinuity, ठीक है, जो मोनोटोनिक फंक्शन होते हैं ना, किसी किसी भी इंटरवल में डिफाइन है, उनके पास सिर्फ और सिर्फ जंप discontinuity होती ही होती है, जंप discontinuity उनके पास होती है क्योंकि मोनोटोनिक फंक्शन है, ठीक है। सेकंड इसके इसके लिए एक रिजल्ट है हमारे पास, the set of discontinuity of monotonic function is countable. भाई ये इतना, ये देखो छोटे सा एक आ, कहा जाए एक को एक एक लाइन में एक एक रिजल्ट है, लेकिन ये इतना कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में इतनी सी बात, और या इससे रिलेटेड कुछ करके पूछ लेते हैं कि अगर discontinuity जो है वो मोनोटोनिक फंक्शन की जो है काउंटेबल होती है, ठीक है, काउंटेबल discontinuity आएंगी, मतलब जो मोनोटोनिक फंक्शन, जैसे आप ले सकते हैं मान लिया ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का एग्जांपल ले लें, उसमें आप देख रहे हैं discontinuity आ जा रही है, लेकिन उन discontinuity को, वे discontinuity जो है काउंटेबल है। काउंटेबल का मतलब ये होता है कि आप उनको सेट ऑफ नेचुरल नंबर के साथ वन वन मैपिंग एग्जिस्ट करा सकते हैं, ठीक है। Discontinuity and the set of natural number के बीच में एक one one onto mapping exist कर जाएगी, तो उसको हम काउंटेबल बोलते हैं। ये मैंने बहुत पहले डिस्कस कर चुका हूँ आपको लेक्चर में, आप देख सकते हैं जा करके। तो जो मोनोटोनिक फंक्शन होते हैं उनकी discontinuity हमारे पास काउंटेबल होती है। नेक्स्ट रिजल्ट है, if f is monotonic and satisfy initial value problem, then then if satisfy intermediate value property. Basically ये इंटरमीडिएट वैल्यू प्रॉपर्टी है, इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम नहीं। इंटरमीडिएट वैल्यू प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है, देन कंटिन्यूअस होगा, ठीक है। बस इतना ही था आज के लिए। एक वैसे वैसे मैंने नीचे ये एग्जाम्पल लिखा हुआ है, ये तो खैर यूसी का एग्जाम्पल है, uniformcontinuity का, इसको भी आप चाहें देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें right hand limit left hand limit दोनों जीरो आ रही हैं, तो एंड पॉइंट के ऊपर, और फंक्शन कंटिन्यूअस भी है आर पे, तो ये यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस हो जाएगा। ये तो खैर मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ, अब दोबारा इनके बारे में बात करने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। ओके गाइस, ये था डिसकंटिन्यूटीज़ के बारे में। तो अगर कोई डाउट है, किसी को कुछ पूछना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन ज़रूर बताएं। मैंने यहाँ पर व्हाट्सअप नंबर भी लिख दिया है अपना, इस पर भी आप मुझको बता सकते हैं। And if you like the content please like, subscribe the channel and share among the friends. अपने दोस्तों के बीच में इसको शेयर करें, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये सारा सिलेबस मैं यहाँ डिस्कस करूँगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो सके इसलिए मैंने ये लेक्चर सीरीज स्टार्ट की है। Okay okay guys, thank you again.